अपना देशी फेस वाउट दोस्तों आप सबी का स्वागत है हमारी नई वीडियो में आज हम अपनी वीडियो में दिखाने वाले हैं कि वही नमक कितनी तरह के होते हैं और उनके क्या-क्या फाइदे होते हैं जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये अंकल जी है ये इसी तरह से अपनी इस बैलबर्गी में नमक का काम करते हैं ये आज हमें बताएंगे कि नमक कहां से मिलते हैं और उनके क्या-क्या फाइदे होते हैं चलिए फिर मिलते हैं इन से नमक करते हैं क्या नाम है आपका पाकिस्तान का अच्छा ये चमूंतरी नमक अपना गुजरात का और गुलावी फिटकरी है कानपुर गी सफ़िटकरी है मिट्टी मुल्दानिया है यह कौन से नमक है यह लाओरिश नमक पकिस्तान के अच्छा अपना ये सपएदी फिटकरी है ये बनाई जाती है अजह पूर्शे आती है यह गुलावी फिटकरी है चोट दर्ध में काम आती है है जोट दर्ध में अब यग यह अपना देशी फेस्वाउस आपने इतने ब्रेंड यूज किये होंगे फेस्वाउस है लेकिन यह कता ही बिल्कुल देशी फेस्वाउस है आप इसको यूह कर सकते हैं और वो बढ़िया निखार पा सकते हैं अंकल का कहना है ये समूंद कर रहे हैं इस बिजनिस कर रहे हैं यह चैसाल से कर रहे हैं यहां के रहने वाले हैं को आप दिली में ऐसे गुमते तांगे से और कहां गुमते हैं ट्लाजमंती गार्टन यहां जाता हूं चैनल के पास यह जाता हूं जैसा कि आहते हैं इतनी प्वाराइटी जारी है यह इसी काम को छेसासा साल से कर रहे है। दिल्ली के सड़कों पर बहुत कोगशना इसका प्राइस क्या है? यह हम यह पतास रुपर किलो देते हैं 50 रुपर किलो देखो यह नेगेटिविटी के लिए भी रखते हैं घर में इसको अच्छा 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 फूद पीछते हैं इसके खाने से नद जैसे बिपी है सूगर है बलड प्रैसर सांस दमार टैक में आराम मिलता है इसको आज इसको बनता है इसे बनत बना जाता है इस नमक से अच्छा मटकों में बढ़कर के इसके अंदर और कुछ जालते हैं आउनला है और और कुछ आरण है अजिक मिलेगा कि अट्टी कोर लें पत्वागी पका दी गाला नमउ का व्योत बता या जिसफिया है जंदी पिकता है अब व्योटर अट कितनी चाहरों जाती है अजी और काम बिल्कुर भी नहीं आज तरह आज यहां जाती है अब हमारे लिए भी कर दिजिये यह कर दीजिये सेंदा नमक एक किलो काला नमक मुल्तानी मीटी भी कर दीजिये अगर आप से कोई नमक लेना चाहें तो उनके लिए बता दीजिए अब कहां कहां गोमते हैं कौन सी जगा रहते हैं सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दोस्तों यह नमक वास्ता में बहुत अच्छा होता इसमें एक्स्टा मिनरल्स होते हैं लेकिन आपको एक बात कर द्धान रखना पड़ेगा कि इसमें आयोडीन बिलकुल नहीं होता जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है आपको आयोडीन नॉर्मल जो टेबल सॉल्ट होता उसमें मिल जाएगा अगर आप यह नमक खा रहे हैं तो आपको डाइट में एक्स्टा आयोडीन लेने की जरूरत है